साथियों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर आपका हमारे YouTube channel STUDY POINT में। जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारे क्रैश कोर्स की सीरीज चल रही है Teaching Aptitude की, और जिसमें कि हमारे दो टॉपिक क्लियर हो चुके हैं। तीसरा टॉपिक हम आपके सामने लेकर के आए हैं राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी NCTE, पूरा नाम है इसका national council for teacher education, NCTE के नाम से हम इसको जानते हैं। NCTE का एक बहुत बड़ा जो ये है कि बहुत बड़ा आप कह सकते हैं फ़ायदा ये है कि जो टीचर एजुकेशन में इसका उपयोग किया जाता है, सारे पाठ्यक्रमों का इसको जो भी पुनर्गठन होता है, जो भी संरचना तैयार की जाती है, जो भी लागू होता है, ये सारा NCTE का काम होता है। तो NCTE यानी national council for teacher education, इसका आदर्श वाक्य है गुरुर गुरुतमो धामो। कभी कभी क्वेश्चन इस पर भी पूछा जाता है कि इसका आदर्श वाक्य क्या है, तो गुरुर गुरुतमो धामो इसका आदर्श वाक्य है। तो NCTE के बारे में हम और डिटेल जानेंगे आगे, तो चलते हैं, शुरू करते हैं। पहला पॉइंट है इसमें भारतीय शिक्षा आयोग यानी भारतीय शिक्षा आयोग जिसको हम बोलते हैं कोठारी आयोग। कोठारी आयोग के सुझाव पर भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय के द्वारा प्रस्ताव जारी किया गया था और उसी के बाद राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद की स्थापना की गई। यह स्थापना की गई मई सन उन्नीस सौ तिहत्तर में। अब हम आगे जानेंगे कि इसमें कंफ्यूजिंग फैक्ट क्या है, क्वेश्चन कहाँ से बनते हैं। तो सबसे पहले कंफ्यूजिंग फैक्ट यही है कि ये इसकी स्थापना कब की गई थी। तो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ तिहत्तर में। उन्नीस सौ तिहत्तर में इसकी स्थापना होती है। ये तब तक जब उन्नीस सौ इकसठ में हमारा NCERT बना था तब तक इसका एक अंग के रूप में काम करता था आपका NCTE। तो NCTE को स्थापित किया गया था उन्नीस सौ तिहत्तर में। अब आगे कंफ्यूजन यहाँ पर होता है जब हम आगे बढ़ेंगे। देखिए उन्नीस सौ तिहत्तर से उन्नीस सौ तिरानवे तक NCTE NCERT के ये सचिवालय के रूप में कार्य कर रही थी। ठीक है, उन्नीस सौ तिहत्तर में तो इसकी स्थापना हो गई थी, लेकिन यहाँ पर हम आगे देखते हैं कि उन्नीस सौ तिरानवे से संसद के अधिनियम तिहत्तर के द्वारा संवैधानिक संस्था बनाया गया। उन्नीस सौ तिहत्तर में इसकी स्थापना की गई, उन्नीस सौ तिरानवे में इसको एक संवैधानिक संस्था का दर्जा दिया गया और जुलाई उन्नीस सौ पिचानवे से इसने क्या किया, विधिवत कार्य करना प्रारंभ किया। यहाँ पर सबसे ज्यादा क्वेश्चन कंफ्यूजिंग फैक्ट ये चीजें हैं। स्थापना तो हुई थी इसकी उन्नीस सौ तिहत्तर में, फिर उन्नीस सौ तिरानवे में इसको एक संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया, उसको एक स्वायत्त संस्था के रूप में दर्जा दिया गया, संवैधानिक दर्जा दिया गया इसको, और उन्नीस सौ पचानवे से इसने कार्य करना प्रारंभ किया। यहाँ से ही जब सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं, जो आप पिछली बार का लेक्चरर का पेपर उठा के देखेंगे दो हज़ार चौदह का, तेरह चौदह का, तो वहां भी ये क्वेश्चन आया हुआ है और काफी लोगों ने इसको गलत किया वहां पर। उन्नीस सौ तिहत्तर में इसकी स्थापना हुई सबसे पहले, ठीक है। उन्नीस सौ तिरानवे में इसको संवैधानिक दर्जा दिया गया और उन्नीस सौ पचानवे में इसने कार्य करना प्रारंभ किया था। फिर आगे बढ़ते हैं, इसमें NCTE के मुख्यालय, NCTE के मुख्यालय के बारे में हम बात करेंगे तो NCTE का मुख्यालय है नई दिल्ली में। नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है और इसके चार क्षेत्रीय कार्यालय हैं। रीजनल ऑफिस जो हम बात करते हैं वो है चार। तो कौन कौन से चार वो देखते हैं। तो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के चार क्षेत्रीय कार्यालय हैं जो आपके चारों दिशाओं में फैले हुए हैं, उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम। उत्तर की तरफ हम जब बात करते हैं तो ये है आपका जयपुर। जयपुर इसका उत्तर क्षेत्र का रीजनल ऑफिस है। पूर्व क्षेत्र की बात करते हैं तो पूर्व क्षेत्र में है भुवनेश्वर, और दक्षिण क्षेत्र की बात करते हैं तो बेंगलुरु, और पश्चिम क्षेत्र की बात करते हैं तो भोपाल। यहाँ एक बार फिर से यही क्वेश्चन आता है कि निम्न में से जो रीजनल सेंटर है वो नहीं है या निम्न में से रीजनल सेंटर में से एक है। तो इन चारों में से, चारों दिशाओं में से जो फैले हुए हैं, तो ये चारों दिशाओं में आपका जयपुर, भुवनेश्वर, बेंगलुरु और भोपाल, ये चार फैले हुए हैं इसके रीजनल सेंटर। ठीक है, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के चार क्षेत्रीय कार्यालय हैं जो चारों दिशाओं में फैले हुए हैं। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर बात आती है इसके सदस्यों की संख्या। NCTE में कुल सदस्यों की संख्या होती है पचपन। ठीक है, ध्यान देने योग्य बात यहाँ पर है कि कुल सदस्यों की संख्या होती है पचपन। पचपन में से कुल पदेन सदस्य, यहाँ पर फिर एक क्वेश्चन बनता है कि NCTE के पदेन सदस्यों की संख्या कितनी होती है। तो पदेन सदस्य यानी जो पद पे होते हैं पहले से, ठीक है, जो पद पे होते, पद पे यानी इसमें से जो लोग पद पे होते, जो यूजीसी का अध्यक्ष होगा, NCERT का अध्यक्ष होगा या सचिव होगा, उनको इसमें पदेन सदस्य कहा जाता है। जो पहले से किसी पद पर आधार वो बने हुए हैं उनको इसका सदस्य बनाया जाता है। तो वो होती है तीन, जिसमें से अध्यक्ष होता है, उपाध्यक्ष होता है और एक सचिव होता है। ठीक है, तो ये होते हैं तीन सदस्य जो होते हैं ये पदेन होते हैं। जबकि जो पदेन सदस्य होते हैं इनका क्या होता है कार्यकाल पूर्णकालीन सदस्य होते हैं, यानी पूरे पूरे पूर्णकाल तक ये रहेंगे। जितना आपका NCTE का कार्यकाल होगा उतना पूर्णकालीन ये होगा। ठीक है, जबकि मनोनीत सदस्यों की बात आती है तो मनोनीत मनोनीत सदस्य यहाँ पर होते हैं बावन। तो बावन और तीन मिलाकर के पचपन आपके टोटल बन जाते हैं। मनोनीत सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? मात्र दो वर्ष का होता है। ये ध्यान देने योग्य यहाँ पर बात है कि पदेन सदस्य पूर्णकालीन होते हैं। ठीक है, पूर्णकालीन जब तक NCTE है तब तक इनका कार्यकाल भी चलता रहेगा। और मनोनीत सदस्यों का कार्यकाल केवल होता है दो वर्ष का, और मनोनीत सदस्य होते हैं बावन, ठीक, और तीन होते हैं ये ये वर्ष यहाँ पर गलत हो गया है, बावन होती है मनोनीत सदस्यों की संख्या। और क्वेश्चन यहाँ पर ये भी आता है पदेन सदस्यों में कौन कौन से आते हैं, तो अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और सचिव इसके पदेन सदस्य होते हैं। आगे बढ़ते हैं इसके कार्य। अब NCTE के कार्य क्या क्या होते हैं। NCTE शिक्षक शिक्षा के संबंध में केंद्र व राज्य सरकारों, यूजीसी महाविद्यालयों को सलाह देता है। हमने कहा जो शिक्षा शिक्षा पूरी तरह डिपेंड होती है, इसका पाठ्यक्रम की पुनर्संरचना कौन करेगा, अपग्रेड कौन करेगा, बीएड कितने साल का होगा, एमएड कितने साल का होगा, बीटीसी कितने साल का होगा, ये सारा डिपेंड करता है आपके NCTE पे। कौन सा पाठ्यक्रम यहाँ पर होगा, कितने पेपर होंगे, पेपरों में क्या क्या आएगा, ये सब NCTE यहाँ पर निर्धारित करता है।
अगला है अध्यापक शिक्षा के लिए उपयुक्त योजनाओं तथा कार्यक्रम तैयार करना। तो अध्यापक शिक्षा जितनी भी होती हैं उसके लिए सारी योजनाएं, सारे प्रोग्राम तैयार करते हैं आपका NCTE. नेक्स्ट है विद्यालयों तथा मान्यता प्राप्त संस्थाओं में शिक्षक के रूप में नियुक्ति के लिए न्यूनतम अर्हताओं के संबंध में मार्गदर्शन तैयार करना। जो टीचर एजुकेशन के क्षेत्र में जितने भी आपकी पोस्टें आती हैं, भर्तियां होती हैं, उन सब के लिए नियुक्तियों के लिए न्यूनतम अर्हताओं के संबंध में मार्गदर्शन तैयार करता है आपका NCTE. प्रत्येक शिक्षा संस्थान में छह शिक्षक, यानी NCTE का एक रूल है कि जो भी आपका शिक्षक शिक्षक शिक्षा के संस्थान है, जैसे बीएड कॉलेज हैं, प्राइवेट हैं, जो आपके सरकारी हैं, इन सब में क्या होने चाहिए, छह शिक्षक और साठ छात्र निम्न अनिवार्य रूप से होने चाहिए, तभी वो कॉलेज चल पाएगा। और शिक्षक छात्र अनुपात होना चाहिए एक अनुपात दस का, ठीक है। तो NCTE पे ये पावर होती है कि वो किसी भी शिक्षक संस्था को बंद करा सकता है अगर वो उसके नॉर्म्स पर खरा नहीं उतरता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें NCTE के अंतर्गत आती हैं। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, क्योंकि छोटे से शब्दों में हमने पूरा इसको डिटेल में बता दिया जहां जहां से आपके क्वेश्चन बनेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, कल फिर से एक नया टॉपिक आपके लेकर ले, लेकर के आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।